बच्चो आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है बच्चो मैंने आपको पिछली कलास में पा, वा, जा ओर हा का नया नियम बताया लगाना भी सिखाया उसके अब इसके साथ मैं इसके सब्द चिन्न भी यह ग्रामो लोक्स तो मैं आपको ग्रामो लोक्स बताऊंगी फिर उसका अभ्यास करवाना चाहती हूँ तो आप लोग हमारी साथ अभ्यास करें और अच्छा अभ्यास करें कि तुरंत हाल के हाल आपको चिन्न भी याद हो जाएं एसा नहीं है कि चिन्न आगे के लिए हम चोड़ दें कि कल्याद करेंगे कल नहीं आज क्योंकि जो पानी है तो तुरंत ही मेनत करते जाएं और हमारी साथ ख्लास जोईन करें मैं पा वा जा और हा की सब्द चिन्न समझाना चाहती हूँ तो पहले आप हमारी साथ सब्द चिन्नों को बनाएं जैसे बच्चो पचताना अपेक्छा पूचना कहना कहते हुए अब यह पच्चताना बनेगा कैसे यह आप देखिए पच्चताना यह लाइन के ऊपर है क्योंकि तापर लाइन पढ़या की मात्रा है इसलिए इसे लाइन के ऊपर बनाएं पच्चताना इस परकार से दोबारा बनाते हैं एक ही है नी तो आप जैसे एक बारा मौर बनाते हैं पच्चताना यह आपका पच्चताना है अपेक्चा अपेक्चा वच्चों लाइन पर है तो इस परकार अपेक्चा पूचना अपेक्चा में एक ही मात्रा है अपेक्चा में एक ही मात्रा है इसलिए लाइन पर पूचन में उ की मात्रा है तो लाइन को काट कर यह पूछना हुआ बच्चो कहना का सब्द चिन इस विरकार का बना और इसी में हाँ को जोड़ दिया यह कहना हुआ कहते हुए बच्चो लाइन के ऊपर है यह कहते हुए कहते हुए कहते है कहते है कहते है चूगे चूगे चूड़ाई तो आपका चूड़ाई लाइन को काट कर है इस विरकार से फिर बना दे रहे दोबारा चूड़ाई आप यह ना सूचे दोनों चिन्न आपका एकी चिन्न दोनों यह अलग यह अलग चूड़ाई इस पिरकार से आप बना सकते है चूड़ाई जैसे बच्चो जेन्रल जेन्रल तो इसे किस पिरकार आप बनाएंगे जैन्रल इस पिरकार लाइन पर इस पिरकार यह ना का अकड़ा लगा दिया यह जैन्रल हुआ आपका तो बच्चो आप लोग चिन्न उतारते चलें किसी कॉपी में और हाल के हाल ही याद कर लें क्योंकि तुरंत किया हुआ बरके बहुत उत्तम होता है तो आप हमारे साथ चिन्नों को याद करते चलें अब बच्चो लिखना पहचानना पहचानना तो इसे आप देखिए पहनाना पहनना पही नाना पहनना पहुचना पहुचाना पहुचा बावत बंदोवस्त अब इसे आप बनाईए इसको ये लाइन के ऊपर है पहचानना पा बनाईए हा को यूं बना देजिए तो ये पहचानना ये पहनाना पहनना दोनों का चिन्न एक है सब्त के अनुसार आपको किलियल्टी आ जाएगी कि किस प्रकार से सेंटेंस के इसाब से आप पढ़ सकते हैं ये पहनाना पहनना अब ये पहुचना पहुचाना पहुचा तो लाइन को काट करके ये है अब बावत का चिन्न है तो बावत लाइन के ऊपर है इसे आप किस प यहां से बनाती हैं बावत का चिनन अब यह बावत का लाइन के उपर है इस परकार बावनता है यह इस परकार है यह आपका बावत का चिनन है बच्चो जैसी बच्चो बंदुबस्त है बंदुबस्त बनस्वती जवाब दीना देता दिया जवाब देना देता दिया तो यह बंदुबस्त का बच्चो लाइन पर है इस परकार से आप बाव को बना दीजिए बंदुबस्त का बच्चो लाइन को काट कार है इस परकार जवाब देना देता दिया तो ये लाइन के उपर है और इस पिरकार से ये जवाब देता जवाब दिया इसमें है ऐसा नहीं है देना जवाब देना जवाब देता जवाब दिया तो ये बना हुआ है लाइन के उपर तो आप लोग बहुत आसानी से अच्छी तरह याद कर सकते हैं महान इसी को महुदे भी महुदे इन दोना का चिन एक साही है महुदे मसूर मसूर तो आप किस फिरकार बनाएंगे ये महान ये सरकिल आप कहेंगे मुसीवत मुसलिम का भी ऐसा ही है लेकिन नहीं वो साह का सरकिल है थोड़ा छोटा सा है और ये सरकिल आपका थोड़ा लार्ज है बड़ा है इसलिए आप धियान से देखना कहते हैं सौल्ट हंड एक सी लगते अंतर नहीं लगता लेकिन मैं आपको एक एक अंतर बताते हुए आगे बढ़ती हूँ कि आप लोग सिर्फ आपके धियान देने की बात है आप धियान देंगे तो धियान आप पर जाएगा आपको अपने आप से लगेगा कि मैं ने बता है वो छोटा है महान महोद है लाइन के ऊपर यह थोड़ा लार्ज है मसूर का भी यह लार्ज है तो दोनों का अंतर समझ में आपको आगिया होगा बच्चो अब मैं आपको हिंदी लिख रही हूँ आपको ये पावा जाहा का अभ्यास करवाना चाहती हूँ तो किस पिरकार आप लोग अभ्यास करेंगी जैसे बच्चो बास लिखना है बास बालक बालक बिपन बिपन पसु पते पहला पत्री पहली पचारा पचास अब इन्हें आप यूज कैसे करेंगे इन्हें बनाएंगे कैसे नियम को कैसे यूज करें तो आप लोग दियान से देखिए जैसे बच्चो बास लिखना है तो ये लाइन की बा बनाया सा का अकड़ा लगाया ये बास है क्योंकि आच्छर की मात्रा है इसलिए मैंने लाइन को ऊपर किया आप लोग पिछले मैंने नियम बताया है कि आ अच्छर की मात्रा आती है तो लाइन के ऊपर एकी मात्रा आती है तो लाइन पर एकी मात्रा आती है तो लाइन को काट करके पिछला नियम देद कर आप नियम फॉलो करते चले जैसे बच्चो बालक आ की मात्रा है बाकी तो इस तरफ लगा दें और नहीं भी लगाएं तो मैंने लाइन के उपर लगाया बलक नहीं पढ़ेंगे जहां बच्चों की वाद चलती है वहां बच्चों बालक ही पढ़ेंगे इसमें सेंस लगाया जाता है ये कोई ऐसी वासा नहीं है ये जॉब की वासा है तो पूर मैचे और बच्चा ही सीख सकता है इसे तो आप सेंस लगाएं बिपन अब आगे बिपन कैसे वनेगा आपका बिपन तो आप इसे कैसे लगाएंगे बिपन ना का अकड़ा लगा दिया जैसे बच्चो पस्ल पत अब उकी मात्रा है इस साइड में आपने लगा दिया जैसे बच्चो पहला लिखना है तो पा और हाँ को निकालते हुए ये पहला हो गया पत्री आप किस परकार लिखेंगे पत्री इस परकार काड़ दिया पत्री हो गया ये जैसे बच्चो पहली पहली किस परकार अब हाँ पर एकी मात्रा है तो किस कहां पर लगाएंगे यहां पर और एकी मात्रा यहां पर लगाएंगे अच्छा पहली तो जहाँ पहेली बात चल रही है, तो वहाँ पहेली ही आप पढ़ेंगे, मात्रा को नहीं भी लगाएंगे, तब भी पढ़ेंगे जैसी बच्चु पचास, पा-चा-स, अब पचास ही हो गिया, चापरा की मात्रा है, मैंने यहाँ पर लगा दे जैसी बच्चु पठान, पदक, पपड़ा, पगह, बाजार, बाजार, बजरा, बीसक, बीनिता, अब पठान है, तो आप पठान कैसे लिखिएगा, पठान, मैंने पा बनाया, ठा बनाया, नाकांगडा, लगा दिया, पठान हो गया यह, पदक, का, पदक हो गया, पपड़ा, तो पपड़ा कैसे लिखेंगे बच्चु, पपड़ा, इस परकार से बनाएंगे पपड़ा, पगह, पगह कैसे लिखेंगे आप, पगह, हा, हा परा की मातरा लगा दि मैंने, पगह हो गया, जैसे बच्चो बाजार लिखना है, तो बाजार, इस परकार से बाजार, बाजार, बजरा, किस परकार लिखेंगे बाजार, बजरा हो गया, बच्चो बेसक लिखना है, तो बेसक, सक, साका आकड़ा मैंने लगा दिया, बेशक है, जैसे बच्चु बी निता, बीतता है, ये बीतता, तो बा, ता, बी की मात्रा यहां लगा दि, बीतता, बीमा, पसीना, बी खबर, बेकार, बेचार, अब इसे आप किस पिरकार बनाएंगे, जैसे बच्चो बीमा लिखना है, तो आप कैसे लिखेंगे बीमा, इस पिरकार बनाएंगे, देखिए, अब, बी की मात्रा यह लगी, मा की यह, आ की बीमा, जैसे पसीना, पसीना, ना, तो ना की यह है, पसीना बच्चो और एकी यह लगी, जैसे बच्चो बेखबर लिखना है, तो बेखबर, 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 इसमें रा का अकड़ा भी आसानी से आप लगा सकते, कोई प्रोब्लम नहीं है, बेखबर, इस पिरकार से, बेखबर, एकी मात्रा, यह लगा दी, जैसे बच्चो बेकार, बेकार, जैसे बेचारा, तो बेचारा, अब एकी मात्रा मैने यहां लगा दी, चा की यह, जै यह बेचारा हो गया, तो बच्चों आप इस प्रकार परावर समस्ते रहें, बेचारा, जमानत, जमानत, जागना, हावसी, जूरदार, जूरदार, जानकार, अब इसे आप किस प्रकार बनाएंगे, जमानत, तो जमानत को आप किस प्रकार बनाएंगे, जैसे बच्चों जमानत, अब इसकी आप कि मात्रा इस प्रकार लगाएंगे, जैसे बच्चों जागना है, तो इस प्रकार जागना, अब आ की मात्रा है, जापर तो यहां लगा देजिए, नहीं तो लाइन के उपर इस प्रकार से बनादेजिए, जागना, हपसी लिखना आपको, तो हपसी आप कैसे लिखेंगे? हाँ, वी, सई, आब इकी मात्रा है, तो थोड़ा सा सर के लागे बढाद है, यह हपसी हो गया, जूरदार, किस प्रकार लिखेंगे जूरदार, जैसे बच्चो जूर और दार, तो इसे जूरदार लिखेंगे, जूरदार, जैसे जानकार, जानकार कैसे बच्चो लिखेंगे, जान, ना, कार, तो इस प्रकार ये जानकार हो गया, किस प्रकार लिखेंगे, जान, आकी मात् और ना भी लगाए तो लाइन के उपर बनाना जानकार हो गिया हरना हर कारा ताज महल लाहौर पाठक जैसी बच्चों हर ना लिखा है तो आप किस फिरकार लिखेंगे जैसे हरना हरना ये लिख किया आपका जैसे हर कारा तो हर अकारा अपका परा की मातरा है तो इस तरीके से लगा सकते हैं हर कारा जैसे बच्चों ताज महल लिखना है तो ताज महल लाहौर लिखना है तो लाहौर पाठक आप किस फिरकार लिखेंगे पाठक आ की मातरा है ये इस फिरकार लगाएंगे पाठक तो आप लोग बरावर महनती फिरकार करते रहें और आगी इसका जो अधूरा नियाम है अभी मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगी कि आप इसे पूरा कैसे करें और ये अच्छा नियाम है यूज होता है इसका तो आप लोग बराबर क्लास लेते रहें क्लास को मिस ना करें अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, that's all